अगर बात करें इस मोबाइल की स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मोबाइल में गोरिला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको नहीं मिलेगी अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेग्मेंट के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ओपरेटिंग सिस्टम चिपसेट और जीप्यू के बारे में इस मोबाइल में Android 11 ओपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा चिपसेट, MediaTek, Dimensity 1100 5G होगा और अगर बात करें इस मोबाइल के जीप्यू की तो इस मोबाइल में Mali G77 MC9 जीप्यू आपको देखने को मिल जाएगा आप बात करते हैं इस मोबाइल के में कैमरे की जिसमें 64, 8 और 2 मेगा पिकसल के ट्रपल कैमरा आपको देखने को मिलेगा, कैमरा फीचर में इस मोबाइल म तो इस mobile में 16MP का एक front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality 1080p होगी आप चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 128GB और 256GB के variant में होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की में तो ये mobile आपको 6GB और 8GB के variant में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में decent quality का stereo loud speaker आपको देखने को मिलेगा और 3.5mm jack भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको under display देखने को मिलेगा अब बात करते हैं इस mobile की बैटरी के बारे में जिसमें 4500 MHK के लाइप यो बैटरी आपको देखने को मिलेगी और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 30W की फास्ट चार्जिंग भी होगी अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 TAPC USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port और NFC का feature इस mobile में नहीं होगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color, price और release rate की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको black, blue और yellow color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 18,590 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 14 January को release हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share जरूर करना और channel को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में